Welcome to exam Guruji by Arvind sir. UP triple S C P E T की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो exampur की जो बुक आई है 2022 में, उसके सभी प्रश्न मैं आपको एक ही वीडियो में कराने वाला हूं और जीके के स्टैटिक जीके के सभी प्रश्न एक वीडियो में कवर होंगे। अंत तक आप लोग बने रहिएगा। इसमें जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं सभी की सभी को एक साथ कवर किया जाएगा। प्लस में आपको मैं हम बता दूं दस हज़ार प्लस प्रश्न आपके तैयार हो जाएंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने मित्र तक जरूर शेयर करना। तो चलिए एक एक प्रश्न को देखते हैं। इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिसका नाम exam guruji by Arvind sir है। तो चलिए एक एक प्रश्न को अब हम देखेंगे। पहला प्रश्न आपके सामने है, कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया? पहला प्रश्न का आंसर बताना है तो ये हो जाएगा 24 जनवरी 1950। 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत से हटाकर इसका नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया। अगला प्रश्न है, काला नमक चावल की किस्म को एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले में उत्पाद के रूप में चुना गया है? तो दो का आंसर आपको बता देना है, तो ये हो जाएगा सिद्धार्थ नगर, सिद्धार्थ नगर। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर देना है, सूफी कवि अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ? तो अमीर खुसरो का जन्म आपको बताना है, तीन का आंसर क्या हो जाएगा? तो इनका हुआ था जन्म एटा में, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अरुणा आसफ अली किस भूमिगत क्रियाकलाप के प्रमुख महिला संगठक थी? आपको बताना है, चार का आंसर क्या हो जाएगा? तो जो अरुणा आसफ अली थी, चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आंसर है और क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रियाकलाप की प्रमुख महिला संगठक थी। अगला प्रश्न आपके सामने है, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन में भाग लिया? पांच का आंसर आपको बता देना है कि क्या होगा। तो सबसे पहले किसानों के हित में बिहार के चंपारण में भाग लिया था, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, चेलैया समिति का संबंध है। छः का आंसर आपको बता देना क्या होगा। तो चेलैया का मतलब होता है प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष कर में सुधार। छः का आंसर जो हो जाएगा प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष कर में सुधार, बहुत ही आईएमपी प्रश्न ये भी है। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर बताना है, निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु ने 1619 में खालसा पंथ की स्थापना की थी? सात का आंसर आपको बता देना है, तो ये हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह, जो कि सात का डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने सिख विवाह समारोह की शुरुआत की और आनंद कारज के नाम से की थी? तो आठ का आंसर आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह ने ही। अधिकतर जो, जो पंथ या जो कुछ काम किया गया अधिकतर गुरु गोविंद सिंह ने ही किया है, ये याद रखना है। तो इसका correct answer option number C सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020-21 के लिए, अभी 2020-21 का आया है, 21-22 का नहीं आया है, तो इसलिए 2020-21 के लिए दिए गए बागवानी आंकड़ों के अनुसार सबसे बड़ा फल उत्पादक भारतीय राज्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा फल उत्पादक जो राज्य है वह है आंध्र प्रदेश, जो कि ऑप्शन नंबर ये में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर बताना है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? 1975 में आपातकाल के समय गुलजारी लाल नंदा भारत के प्रधानमंत्री थे। दस का आंसर। और अगला है, यहाँ पे तो 1975 में गुलजारी लाल नंदा नहीं थे। 1975 में आपातकाल के समय इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, यही इसका करेक्ट आंसर है। आगे देखने की जरूरत नहीं, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा सही है उसे मिलान करिए। अनुच्छेद उन्नीस ई संघ बनाने का अधिकार, उन्नीस बी किसी पेशे के अभ्यास करने का अधिकार, और ये में है भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, और अनुच्छेद 19 के जी में शांतिपूर्वक और हथियारों को बिना इकट्ठा होने का अधिकार। तो 11 का आंसर हो जाएगा 19 का ये भाषण और अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार 19 के ये में दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा गलत है? राज्यपाल राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, बिल्कुल सही है, राज्यपाल राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। राष्ट्रपति को प्रसाद पर्यंत राज्यपाल का कार्यकाल रहता है, ये भी जो दिया गया है बारह का, ये भी सही है, क्योंकि जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे तब तक राज्यपाल किसी राज्य का राज्यपाल रह सकता है। राज्यपाल राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है, बिल्कुल सही। राज्यपाल अगर अपना त्यागपत्र देगा तो राष्ट्रपति को देगा, अगर राष्ट्रपति अगर अपना त्यागपत्र देते हैं तो वह किसे देंगे ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और 30 वर्ष की आयु में व्यक्ति राज्यपाल बन सकता है, ये गलत है, क्योंकि 30 वर्ष आयु नहीं होना चाहिए, फिर कितना होना चाहिए, 35 वर्ष। अगला प्रश्न आपके सामने, भारत के केंद्रीय रेल मंत्री को किस सलाह के किस सलाह पर नियुक्त किया जाता है? तेरह का आंसर आपको बताना है। तो ये होता है प्रधानमंत्री के सलाह पर और राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही है? जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, आपको बताना है कौन सा सही है, तो ये बिल्कुल गलत है। मोहम्मद हिदायतुल्लाह भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, यही बिल्कुल सही है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से जॉर्डन की राजधानी है? अब आपको बताना है जॉर्डन किसकी है, पंद्रह का आंसर आपको बता देना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह हो जाएगा अम्मान। अम्मान जो है अम्मान क्या है? जॉर्डन की राजधानी है। जकार्ता आपको पता होगा कहाँ का है, ढाका आपको पता होगा क्योंकि बांग्लादेश का क्या है, ढाका है, और जकार्ता कहाँ है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी मंगोलिया की मुद्रा है? मंगोलिया की मुद्रा है, सोलह का आंसर आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी, तोग रोग जो है मंगोलिया की मुद्रा है, ये याद रखना। मंगोलिया की राजधानी क्या है? तो मंगोलिया की राजधानी आपको बताना है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला प्रश्न है, एशिया में तीसरा सबसे बड़ा अधिक आबादी वाला देश कौन सा है? एशिया का सत्रह का आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा। तो पहला जो है चीन है, और दूसरा जो है क्या है, भारत है, और तीसरा कौन सा है, तीसरा कौन सा है? आबादी में इस समय भारत फर्स्ट पे है और चीन है, फिर तो तीसरा है इंडोनेशिया, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दक्षिणी अमेरिकी राष्ट्रों में किसमें दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र का दूसरा बड़ा वन क्षेत्र है? अट्ठारह का आंसर बताना है। तो दूसरा सबसे बड़ा वन क्षेत्र है जो दक्षिणी अमेरिका में है वह है ब्राजील। ब्राजील सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ी नदी कौन सी है? उन्नीस का आंसर आपको बता देना है क्या होगा, तो ये हो जाएगा गोदावरी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानवाधिकार के सार्वभौमिक घोषणा को चिन्हित करने के लिए प्रत्येक वर्ष किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर बीस का जो हो जाएगा वह हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर डी दस दिसंबर को। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय किस देश में स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है वह द हेग में स्थित है, और हेग कहाँ पे पड़ता है आपको बताना है। इक्कीस का आंसर, हेग कहाँ पे पड़ता है? ये नीदरलैंड में पड़ता है, नीदरलैंड के हेग शहर में। अगला प्रश्न है, पेड़ पौधों में निषेचन के बाद अंडाशय में क्या परिवर्तित होता है? बाईस का आंसर आपको बताना है। तो इसमें फल में परिवर्तित होता है, बाईस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, क्षतिग्रस्त सी एफ एल और फ्लोरो फ्लोरोसेंट ट्यूबों का निपटान सुरक्षित रूप से किया जाना चाहिए क्योंकि इनमें, अब आपको बताना है कौन सी वाष्प होती है, तेईस का आंसर, तो ये हो जाएगा पारे की वाष्प होती है जो स्वभाव में जहरीली होती है। अगला प्रश्न आपके सामने है, पौधे में पानी और पोषक तत्वों को परिवहन के लिए कौन से ऊतक का प्रयोग होता है? तो सभी को पता है पौधे में पानी के लिए जाइलम और भोजन के लिए फ्लोएम। तो यहाँ पानी के बारे में बात किया गया है तो जाइलम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से पुनर् उत्पादक बीज उत्पादन पौधे के नाम चुने। आपको बताना है पच्चीस का आंसर क्या होगा, तो ये हो जाएगा ब्रेड मोल्ड। ब्रेड मोल्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी भी प्राकृतिक कच्चे माल या पौधे या जानवर से जानवर के बिना के बिना बनाया गया एक मानव निर्मित फाइबर या कोयले, पानी और हवा से तैयार किया गया था। कोयले, पानी और हवा से तैयार किया गया था। यह पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर था या कौन सा था आपको बताना है, तो यह है रेयान, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है सत्ताईस नंबर, इसका उत्तर देना है। अधिग्रहित चरित्र के विरासत के सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था? तो जीन बैप्टिस्ट लैमार्क ने, जो कि ऑप्शन नंबर ये में दिया गया है। अगला प्रश्न है, पूर्ण रूप से जीएसटी की सिफारिश किसके द्वारा की गई थी? आपको बताना है, तो ये विजय केलकर समिति के द्वारा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अट्ठाईस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। जीएसटी दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, अगर हमारी सभ्यता असफल होती है तो ऐसा प्रशासन के पतन का कारण होता है, यह कथन किसने कहा था? उनतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये कहा गया था प्रोफेसर हुईजी डोनरूम के द्वारा। दिल्ली में भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तीस का आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस होता है, इकतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा पंद्रह मार्च को उपभोक्ता अधिकार दिवस होता है। भारतीय वायुसेना के विमान की प्रथम महिला पायलट कौन थी? आपको बताना है बत्तीस का आंसर, तो ये हो जाएगा option number C Harita Deol. कौन? हरिता देओल। विकास एवं शिक्षा संचार इकाई केंद्र कहाँ स्थित है? तैंतीस का आंसर बताना है, तो ये हो जाएगा अहमदाबाद में। अगला प्रश्न है, वैश्विक शिक्षा निगरानी रिपोर्ट किसके द्वारा की जाती है? चौंतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा यूनेस्को के द्वारा। जो भी वैश्विक शिक्षा निगरानी है वह यूनेस्को के द्वारा कराई जाती है, जो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? फ्रांस में है। चौंतीस का आंसर ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। अमेजिंग अयोध्या पुस्तक के लेखक आपको बताना क्या होगा, पैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C Neena Rai के द्वारा लिखा गया है। आयरलैंड की मुद्रा क्या है? छत्तीस का आंसर आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यूरी जो है आयरलैंड की मुद्रा है। चंद्रयान फर्स्ट कब प्रक्षेपित किया गया था?
आपको बताना है कब प्रक्षेपित किया गया था। सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो होगा 22 अक्टूबर 2008 को। अगला प्रश्न है, क्यूबा की राजधानी क्या है? तो क्यूबा की राजधानी जो है वो हवाना है। अड़तीस का क्या हो जाएगा? डी करेक्ट आंसर होगा। और भारतीय संविधान ध्वज में, सॉरी दोस्त, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तीलियों की कुल संख्या कितनी है? तो कितनी संख्याएं हैं? चौबीस। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया? चालीस का जो आंसर होगा वह 1901 में, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। देश के पहले प्लाज्मा बैंक की शुरुआत कहाँ पे हुई? इकतालीस का आंसर आपको बताना है। तो यह हुआ है नई दिल्ली में। वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत की रैंकिंग क्या है? वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता में आपको बताना है बयालीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, एक सौ इक्कीसवीं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश ने इबोला के बारहवें प्रकोप का अंत की घोषणा की? तो ये हो जाएगा किसने? केन्या ने। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 के अनुसार 107 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? चौवालीस का आंसर आपको बता देना, ये ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा चौरानवे वहाँ। और अगर बात करें 2021 में कौन सा नंबर था, तो 2021 में था एक सौ इक्यावन, ये भी याद रखना है। 20 में कितना, चौरानवे, और 21 में 101 नंबर पर है। 22 की रिपोर्ट अभी नहीं आई है। यूके स्थित वैश्विक ब्रोकरेज फर्म बार्कलेज ने भारत के जीडीपी विकास अनुमान को वर्ष 2021-22 के लिए अपने पहले के 11 प्रतिशत के अनुमान से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? 45 का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा सी दस प्रतिशत। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट है, किस पड़ोसी देश को land of the thunder dragon कहा जाता है? एक का आंसर आपको बताना है कि क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भूटान को। अगला प्रश्न आपके सामने, मुंशी प्रेमचंद का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाराणसी में। अगला प्रश्न आपके सामने, स्पीकर तकनीक के साथ भारत की क्रूज मिसाइल कौन सी है? तीन का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मोस।
अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत और पाकिस्तान के बीच कितनी पार सीमा ट्रेन चलती है? आपको बताना है चार का आंसर, तो ऑप्शन नंबर बी केवल एक। अगला प्रश्न आपके सामने, भारत में ब्रिटिश शासन के बड़े पैमाने पर विस्तार सहायक संधियों के माध्यम से हुआ जो गवर्नर जनरल के शासनकाल में शुरू की गई थी। आपको बताना है कि किसके शासनकाल में शुरू की गई थी। पाँच का आंसर तो हो जाएगा लॉर्ड क्लाइव के शासनकाल में। गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद गुरु की संस्था समाप्त हो गई और सिखों के नेतृत्व उनके विश्वसनीय शिष्य किसने की थी? आपको छः का आंसर आपको बताना है। जब गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुई तो छः का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बंदा बहादुर ने। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान नाम सबसे पहले किसने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C Chaudhry Rahmat Ali ने। अगला प्रश्न है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को नाइटहुड की उपाधि को बताया गया है कि विरोध में छोड़ दिया था, तो किसके विरोध में? जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में। अगला प्रश्न है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल राज्य में है, तो नौ का आंसर बताना है किस राज्य में है, तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न आपके सामने, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की मीठे पानी की झील कौन सी है? तो आपको दस का आंसर आपको बताना है, तो हो जाएगा बुलर झील। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसका आंसर बताना है, भारतीय संविधान में कानून बनाने को निर्धारित प्रक्रिया काफ़ी हद तक कहाँ से लिया गया है? आपको बताना है। ग्यारह का आंसर है, संविधान के द्वारा प्रभावित है, कहाँ से लिया गया है मतलब ये, तो ग्यारह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका से। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार आरटीआई अधिनियम वर्ष भारत की संसद द्वारा अधिनियमित किया गया था। बारह का आंसर आपको बताना बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो शिक्षा का अधिकार जो है वर्ष 2009 में अधिनियमित किया, अधिनियम वर्ष 2009 में भारत की संसद द्वारा अधिनियमित किया गया। महाराजा सवाई जय सिंह या जय सिंह द्वितीय ने एक खगोलीय वेधशाला स्थापित की थी, वह कहाँ पे है? तेरह का आंसर आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये उज्जैन में। उज्जैन में, उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? तो ये क्षिप्रा नदी के किनारे। अगला प्रश्न आपके सामने है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस रियासत ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान में मिलने की घोषणा की थी, लेकिन बाद में जनमत संग्रह के बाद इसे भारत में शामिल होने के लिए मजबूर होना पड़ा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जूनागढ़।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें से एक कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, केवल उत्तर प्रदेश से ये नहीं गुजरती है और राजस्थान, त्रिपुरा, मिजोरम तीनों से गुजरती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य में द्विसदन विधानमंडल नहीं है? द्विसदन विधानमंडल सत्रह का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा तमिलनाडु में। तमिलनाडु में द्विसदन विधानमंडल नहीं है। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको बताना है। भारत के संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? अट्ठारह का आंसर आपको बता देना है कि क्या हो जाएगा। तो संघ शक्ति के जो थे वो थे कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न, प्राचीन गणित पुस्तक गणित सार संग्रह द्वारा लिखी गई है। उन्नीस का आंसर आपको बता देना है कि क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महावीर चार्य द्वारा। उन्नीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, किसने एक अंग्रेजी पुस्तक अनइलेंसिंग इंडिया लिखी है और लिखी है कि भारत 25 से 30 वर्षों में महाशक्ति कैसे बन सकता है? 20 में आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये वीरप्पा मोइली ने। अगला प्रश्न ही, हिमालय का तीसरा सबसे बड़ा शिखर कौन सा है? 21 का आंसर आपको बताना है, हिमालय का तीसरा सबसे बड़ा शिखर, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D mount Kanchenjunga. अगला प्रश्न है, मनुष्यों में पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? 22 का आंसर बताना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पित्ताशय में। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भारत में कब स्थापित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो, सॉरी दोस्त, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तिरानवे में। कब? मानवाधिकार आयोग जो है ये उन्नीस सौ तिरानवे में भारत में स्थापित किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा रोग फफूंद के कारण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दाद। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के मूल दस्तावेज को हाथों से अपने किसने लिखा था? तो ये है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने। अगला प्रश्न आपके सामने, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? 26 का आंसर आपको बताना है, तो हो जाएगा बायोटिन। अगला प्रश्न है, हॉकी दिग्गज मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो 27 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी हाँ सॉरी दोस्त, ऑप्शन नंबर डी इलाहाबाद में।
सोना नर्मदा तथा महानदी निकलती है कहाँ से? 28 का आंसर आपको बताना है, तो ये अमरकंटक की पहाड़ियों से। अगला प्रशासन, अगला प्रश्न है, लोक प्रशासन के जनक कौन हैं? 29 का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा प्रोफेसर वुडरो विल्सन। लोक प्रशासन के जनक प्रोफेसर वुडरो विल्सन हैं। लोक प्रशासन का पृथक विषय के रूप में जन्म किस देश में हुआ? तीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा अमेरिका। अगला प्रश्न आपके सामने, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो इकतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाईस अप्रैल को। अगला प्रश्न आपके सामने, सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ये है बत्तीस का ऑप्शन नंबर आपके सामने सी में नागपुर में स्थित है। सॉरी दोस्त, सवाई मानसिंह का सिंह स्टेडियम है जयपुर में, क्योंकि ये जयपुर से रिलेटेड थे, तो जयपुर जो राजस्थान की राजधानी है, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात। तो विश्व का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वह एंजिल जलप्रपात है और भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग। अगला प्रश्न है, बिहार के राज्यपाल कौन है? तो बिहार के राज्यपाल हैं फागू चौहान। अगला प्रश्न है, दुखी भारत किसकी रचना है? पैंतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा लाला लाजपत राय की। अगला प्रश्न है, रियाल मुद्रा किस देश की है? छत्तीस का आंसर, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रियाल जो है यमन की मुद्रा है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध दिलवाड़ा का मंदिर अवस्थित है कहाँ पे है? तो ये माउंट आबू में है, जो कि सैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। बिहू किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो बिहू जो है असम का है, जो कि ऑप्शन नंबर ये में दिया गया है। साल्ट सिटी के नाम से जाना जाता है, आपको बताना है उनतालीस का करेक्ट आंसर, तो उनतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि वहाँ पे नमक सबसे ज़्यादा होता है। भारत रत्न, भारत रत्न से विभूषित प्रथम विभूति कौन है? चालीस का आंसर आपको बताना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कौन? डॉक्टर एस राधाकृष्णन। चालीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। भारत में पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ पर स्थापित किया गया था? इकतालीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश के भोपाल में।
अगला mock test आपके सामने है। मैं केवल इसका स्टैटिक जीके कवर कर रहा हूँ। अगली वीडियो करंट अफेयर की आएगी और फिर अगली वीडियो मैथ की आएगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति को मनोनीत किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बारह व्यक्ति को। अगला प्रश्न है, प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामांकित की गई, तो दो का आंसर आपको बताना है। तो प्रथम अभिनेत्री है नरगिस दत्त। अगला प्रश्न आपके सामने, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है तो पत्र लिखकर किसे दे लिखेगा या अपना त्याग पत्र किसे देगा? तीन का आंसर आपको बताना है। तो राष्ट्रपति को। किसको? राष्ट्रपति को। अगला प्रश्न आपके सामने, लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य की संख्या कितनी होनी चाहिए? चार का आंसर आपको बताना है तो हो जाएगा पचास। अगला प्रश्न है, लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो यह सौंपता है उपाध्यक्ष को। पाँच का आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न आपके सामने, कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे? छः का आंसर बताना है जो जनजातीय थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, P A Sangma. अगला प्रश्न है, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, तो लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष थी मीरा कुमार। अगला प्रश्न आपके सामने, ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है सोलह सितंबर को। अगला प्रश्न है, कावेरी नदी का उद्गम कहाँ है? तो आपको बताना है नौ का आंसर, तो ये हो जाएगा ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में। निम्न में से कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? दस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा नर्मदा। नर्मदा पश्चिम की तरफ बहती है। अगला प्रश्न आपके सामने मैं तेजी से करवा रहा हूँ दोस्त, क्योंकि मुझे पूरा कवर करना है। निम्न में से किसको दक्षिण का गंगा कहा जाता है? तो इसे कहते हैं गोदावरी को। इसका करेक्ट आंसर सी। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? आपको बताना है। बारह का आंसर तो ये हो जाएगा इन चारों में, तो ये हो जाएगा एन एच फोर। क्या है? N H four. अगला प्रश्न आपके सामने, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है कितने समय में? तो ये पहुंचता है, तेरह का आंसर हो जाएगा मेरे भाई सी, आठ मिनट में। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्न में से कौन सा ग्रह पृथ्वी के निकटतम है? चौदह का आंसर बताना है, तो ये हो जाएगा पृथ्वी के निकटतम। निम्न में से वैसे नहीं पूछा गया, इन चारों में सबसे निकट कौन सा है? तो हो जाएगा मंगल। चौदह का सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? पंद्रह का आंसर बताना है, तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। अगला प्रश्न है, वियना किस देश की राजधानी है? सोलह का आंसर आपको बताना है, तो सोलह का आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिया की। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के लेखक।
तो पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं चंद बरदाई। अगला प्रश्न है, आल्हा उदल संबंधित थे, तो इसका करेक्ट आंसर 18 का क्या हो जाएगा? तो महोबा से। यहाँ महोबी लिख गया है दोस्त, अब महोबा होना चाहिए। साइमन कमीशन के आविष्कार के दौरान हुए लाठीचार्ज के कारण किस नेता की मृत्यु हो गई थी? तो लाला लाजपत राय। साइमन कमीशन का विरोध इसलिए किया गया था क्योंकि इसमें सभी सदस्य अंग्रेज के थे। भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लूनी। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक किस प्रणाली के अनुसार नोट जारी करता है? किस प्रणाली के अनुसार नोट जारी करता है? किसका आंसर हो जाएगा न्यूनतम आरक्षण आरक्षण प्रणाली के अनुसार। अगला प्रश्न आपके सामने, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त पुस्तक the mystery of capital का लेखक कौन है? 22 का आंसर बताना है तो हो जाएगा हायरनेंडो डी सोटा सोटो, ये याद रखना। अगला प्रश्न है, समुद्र तल से ऊपर विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तेईस का आंसर आपको बताना है तो विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है हिमालय। इसमें कहा गया समुद्र तल से ऊपर विश्व की सबसे बड़ी, तो इसके हिसाब से हिमालय हो जाएगा तेईस का बी। प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है, किससे दिया जाता है? चौबीस का आंसर आपको बताना है तो ये दिया जाता है देश की कुल जनसंख्या से। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो पच्चीस का आंसर हो जाएगा केवल केवल राज्यसभा में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में कथा भाव हमेशा महाभारत या रामायण से लिया जाता है? छब्बीस का आंसर आपको बताना है तो ये हो जाएगा कुचिपुड़ी में। अगला प्रश्न है, पृथ्वी सूर्य के निकटतम दूरी पर किस तारीख को होता है? सत्ताईस को आंसर आपको बताना है तो ये हो जाएगा बाईस मार्च। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन हुआ? अट्ठाईस का आंसर आपको बताना है तो ये हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न आपके सामने, नवीन लोक प्रशासन पर प्रथम पुस्तक का संपादन किया, तो उनतीस का आंसर आपको बताना है तो ये हो जाएगा फ्रैंक मैरिनी ने। अगला प्रश्न है, आधुनिक अनुवांशिकी के जनक किसे माना जाता है? तीस का आंसर बताना है तो ये हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल को। अगला प्रश्न है, आर एच टी फोर्टीन एवं आर एच टी एटीन नामक जीन किस फसल में किस फसल से संबंधित है? इकतीस का आंसर बताना है तो ये हो जाएगा गेहूं से।
अगला प्रश्न है, आईसीजीएस सचेत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? बत्तीस का आंसर बताना है। यह गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा डिजाइन एवं निर्मित है, सही है। और यह पहला गश्ती पोत है जिनका जलावतरण डिजिटल माध्यम से किया गया। इसके अत्यधिक नौवहन एवं संचार उपकरणों से सुसज्जित किया गया। यह एक आपात तटीय गश्ती पोत है, ये गलत है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न तैंतीस, टिड्डियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तैंतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा भारत में टिड्डियों की चार प्रजातियां पाई जाती हैं, ये जो बिल्कुल असत्य है। और टिड्डियाँ टिड्डियाँ शाकाहारी होती हैं। भारत में केवल एक टिड्डी प्रजनन जंतु है और मरुस्थल टिड्डियाँ द्विप्रावस्थिक जंतु हैं, ये भी सही है। चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने की थी? चौंतीस का आंसर आपको बता देना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सूक्ष्म लघु और माध्यम उद्यम मंत्रालय। अगला प्रश्न है, गाल्जी काय की खोज निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई? पैंतीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा कैमिली गाल्जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, पीत बुखार की चिकित्सा का आविष्कार निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? छत्तीस का आंसर बताना है, तो ये हो जाएगा रॉबर्ट कोच के द्वारा। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई निम्नलिखित में से किसके द्वारा नापी जाती है या मापी जाती है? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डॉबसन इकाई के द्वारा। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा बिम्स्टेक का सदस्य देश नहीं है? अड़तीस का आंसर आपको बताना है, तो म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान है, लेकिन कंबोडिया नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा स्थलबद्ध देश है? उनतालीस का आंसर आपको बताना है, तो ये हो जाएगा कजाकिस्तान। चालीस का आंसर, विश्व की सबसे लंबी हाईवे सुरंग, तो अटल सड़क टनल की लार की श्याम प्रसाद आपको बताना, तो चालीस अभी अभी जल्द न्यूज में था, अटल सड़क टनल जो कि ये में दिया गया है।